एक कवा बहुत दूर तक उठ चुका था और अब पानी की प्यास के कारण जाडियों में खो गया था आखिरकार उसकी नजर एक बर्दन पर पड़ी जो पानी से आधा ही भरा था जब उसने पानी पीने का प्रयास किया तो उसकी चोंच पानी तक पहुचने के लिए पर्याप लंबी नहीं थी तब ही उसकी नजर जमीन पर पड़े पत्थरों पर पड़ी और उसने एक एक करके बर्दन को उनसे तब तक भरा जब तक की पानी शीर्ष पर ना आ गया उसके बार कौवे ने अपनी प्यास पुझाने के लिए तुरंट उसने से पानी पी लिया कहानी का सार अगर चाहो तो हमेशा कोई ना कोई रास्ता होता है पर्याप प्रयास और लगन से हर समस्या का समाधान किया जा सकता है